एक बार अमेरिका में एक क्रिमिनल को फांसी की सजा सुनाई गई जब साइन्टिस्ट ने ये इस निव खबर अखवारों में पढ़ी तो उससे मिलने के लिए पहुँचे परमिशन ले गई और उसे ये बताया गया कि आपको फांसी की सजा नहीं कोबरा से डसवाया जाएगा वो पूरी रात परिशान रहा वो क्रिमिनल सुबह सजा का वक्त था उससे एक रूम में ले जाया गया रूम में ले जा करके चेर पर बठाया गया उसकी आँकों पर काली पटी बांदी गई और उसे अब लगा कि साइंटिस्ट उसके पास आएंगे और उसे कोबरा से डसवाएंगे साइंटिस्ट उसके पास आए मगर कोबरा से नहीं डसवाया सिर्फ दो छोटी छोटी safety pins चुभाई कुछ seconds में ही उस बंदे की मौत हो गई जब post-mortem हुआ तो मालूम चला कि उसकी बॉडी में उतना जहर था जितना एक कोबरा के काटने पर होता है अब आप सोचेंगे कि उसकी बॉडी में जहर कहां से है उसके thoughts से इतना ज़्यादा negative सोचने लगा उसे लगा कि उसे कोबरा ने काट लिया है और उसकी बॉडी ने खुद जहर पैदा कर दिया यह चोटी सी कहानी बताती है कि आपके thoughts का positive होना बहुत जरूरी है और end में मैं बस इतना ही कहूँगा जिन्दगी में कभी उदास ना होना जिन्दगी में कभी उदास ना होना कभी किसी बात पर निराश ना होना यह जिन्दगी एक संघर्ष है चलती ही रहेगी कभी अपने जीने का अंदाज नक होना